देखिए अब हम बात करेंगे permutations and permutation group. Permutation word कहीं सुना है आपने? कहीं सुना है नाम? कहाँ सब्जी मंडी में Permutation ले लो, Permutation पाँच रुपये किलो, कहाँ कहाँ सुना है? हैं? आपको Permutation नहीं सुना कभी आपने? कहाँ सुना है? सुना सुना तो लग रहा है। वेरी गुड, वाह। मैडम मैथमेटिक्स में Permutation एंड कॉम्बिनेशन हुआ करता था, याद आया? Algebra में था एनसीआर एनपीआर, ये वो नहीं है लेकिन है वही, मतलब वो यूज किया गया इसलिए नाम दिया गया Permutation. यहां पर Group में Permutation का मतलब क्या होता है थोड़ा समझिए। कहते हैं मान लीजिए कि S एक फाइनाइट सेट है, ठीक है, तो S के एलिमेंट का S के एलिमेंट के साथ अगर कोई मैपिंग है, मैपिंग पढ़ा है ना, कुछ कुछ याद है, तो अभी हम कुछ बता देंगे क्या होता है। S से S मतलब S के एलिमेंट का S के एलिमेंट पे अगर मैपिंग हो और कैसी हो, वन वन ऑन टू हो, वन टू नहीं लिखा था हमने, ऊपर लिख दिया है, वन वन ऑन टू हो, तो इसको हम Permutation कहते हैं। यानी permutation is the mapping from element S to element S. S का S से ही मैपिंग होनी चाहिए, तो उसको हम कहते हैं Permutation. और अगर S में n element हैं तो उसको कहते हैं Permutation ऑफ nth degree या permutation of n symbols. N symbols बहुत कम बुक्स में यूज होगा, nth degree होता है। अगर यानी अगर तीन एलिमेंट S में है और उसका आपने जो है फंक्शन बनाया या मैपिंग बनाई तो हम कहेंगे Permutation ऑफ थ्री डिग्री, ये बोलेंगे हम, ठीक है। लॉजिक समझ में आया? तो आप सोच रहे होंगे ये तो ठीक है, समझ गए कि S के एलिमेंट का S के एलिमेंट के साथ एक मैपिंग है जिसको कि फंक्शन भी कहते हैं, और ये वन वन ऑन टू होना चाहिए, लेकिन अब ये भूल रहे हैं कि मैपिंग क्या होती है, भूल रहे हैं ना। तो चलते हैं क्लास एलेवेंथ क्लास में, ये नोट कर लिया ना, क्लास एलेवेंथ क्लास में चलते हैं, वहाँ से इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं। जाना नहीं चाहिए, जबकि मैं वहाँ आप जाइए, आप तो ग्रेजुएशन में हैं, वहाँ थोड़ी जाएंगे। आपने सेट थ्योरी पढ़ी, सेट थ्योरी में कहा जाता है कि भाई एलिमेंट अगर लिखा हुआ है तो उसको आप चाहे वन टू थ्री लिखो चाहे टू थ्री वन लिखो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। इसके बाद आपने जब कोऑर्डिनेट पढ़ी तो आपने कहा भाई वन कामा टू और टू कामा वन, क्या दोनों पॉइंट सेम हैं? सेम है, हाँ या ना? नहीं है, यानी कि ये दोनों सेम नहीं है, यानी ऑर्डर चेंज करने से फर्क तो पड़ गया। जब फर्क पड़ गया तो हमने कहा ये ऑर्डर्ड पेयर है। क्या कहा गया? ऑर्डर्ड पेयर है, ठीक है। ऑर्डर पेयर लिखा, फिर हमने फिर हमने कहा अगर कोई सेट ए है, मान लिया वन टू थ्री, और एक सेट बी है थ्री फोर। तो हमने इसका कार्टेशियन प्रोडक्ट पढ़ा। कार्टेशियन प्रोडक्ट का मतलब ही होता है ऑर्डर पेयर में एलिमेंट को लिखना। तो अगर हम एक जल्दी जल्दी बता रहे हैं, मान रहे हैं कि आप पढ़ चुके हैं, ए क्रॉस बी निकालना है, तो कैसे निकालते थे हम? पहला एलिमेंट ए का लेते थे, दूसरा एलिमेंट बी का लेते थे, हैं? मतलब वन थ्री वन फोर वन, अच्छा वन फोर हो गया, टू थ्री टू फोर थ्री थ्री, ये हमने कार्टेशियन प्रोडक्ट पढ़ा। जब कार्टेशियन प्रोडक्ट पढ़ा तो हमने कहा कि भाई ये एलिमेंट ऑर्डर में लिखे, ये फर्स्ट एलिमेंट होता है, ये सेकंड एलिमेंट होता है। तो जब ऑर्डर में लिख देंगे तो उनमें रिलेशन भी कुछ होगा, तो हमने रिलेशन पढ़ना शुरू कर दिया। ठीक है, रिलेशन इसे कोई भी निकाल सकते हो। जैसे हमने रिलेशन कैसे निकालते थे, हम लिखते थे A R B implies A is less than B, मतलब ऐसा हमको चाहिए, मतलब पहला एलिमेंट दूसरे से छोटा हो। तो इसमें से वो एलिमेंट निकाल लो जिसमें पहला एलिमेंट दूसरे से छोटा हो, बाई चांस सभी छोटे हैं, ये भी है, ये भी छोटा है, ये भी छोटा है, ये भी छोटा है, इसको छोड़कर छोटे हैं। तो जो रिलेशन निकल के आएगा वो क्या निकल के आएगा, वन थ्री निकल के आएगा, वन फोर निकल के आएगा, टू थ्री निकल के आएगा, टू फोर निकल के आएगा और थ्री फोर निकल के आएगा, नहीं निकलेगा। ये कहाँ से निकल के आया है, ए क्रॉस बी से निकल के आया है। तो हमने पढ़ा कि रिलेशन जो होता है ना, अगर ए से बी में डिफाइंड है तो ए क्रॉस बी का सबसेट होता है। ठीक, ये रफली आपको समझाया जा रहा है, ये आपके यहाँ पर Permutation का पार्ट नहीं है, लेकिन हम जानते हैं कि अगर आपसे कहा जाए आपने पढ़ा होगा तो हाँ पढ़ा है, आगे बढ़ो, याद है, चलो अच्छी बात है, तो बहुत अच्छी बात है, वाह इतनी अच्छी बात है, क्या बात, क्या पूछिए। अब अगर इसको एरो डायग्राम से दिखाना चाहें आप, इसको एरो डायग्राम से दिखाएं, वन टू थ्री थ्री फोर, हाँ हाँ हाँ, plus minus plus. Arrow diagram में क्या होता है, हमने यहां पर ए बना दिया, यहां पर बी बना दिया, ए के एलिमेंट थे वन टू थ्री, बी के एलिमेंट थे थ्री फोर। इसको हमने कहा डोमेन, इसको हमने कहा कोडोमेन, रेंज अभी नहीं कहा हमने, नहीं वैसे तो रिलेशन में रेंज ही होता है, लेकिन हम चूंकि पढ़ा रहे हैं मैपिंग फंक्शन, वन का संबंध थ्री से है तो इसको लिखा जाता है F one is equal to three. तो वन कहाँ का एलिमेंट होता है, डोमेन का होता है, और थ्री कहाँ का एलिमेंट होता है, कोडोमेन का होता है। थ्री जो है वन की इमेज कहलाती है। ये मैं लैंग्वेज बता रहा हूँ कि किस भाषा में बात की जाएगी। थ्री क्या कहलाएगी यहाँ पर, थ्री is called image, किसकी इमेज, इमेज ऑफ वन। और वन क्या है, वन थ्री की प्री इमेज कहलाती है।
Pre image of 3, ये होता है ना। अच्छा, 1 का 4 से रिलेशन है, 2 का 3 से रिलेशन है, 2 का 4 से रिलेशन है और 3 का 4 से, ये रिलेशन हो गया जाकर के, ठीक। अब रिलेशन अगर कुछ कंडीशंस को फॉलो करेगा तो उसको फंक्शन कहते हैं, यानी function is also a type of relation but it follow some rule. Rule क्या है जरा समझ लीजिएगा, बस उसमें फंक्शन को समझा रहा हूं। रूल ये है कि अब मैं इस एग्जाम्पल को हटा देता हूं, मैं रूल बताता हूं कि भाई कोई सेट आपका ए और बी है, ए और बी के बीच में फंक्शन है, लिखा जाता है F such that A to B, इसको फंक्शन कहते हैं या इसको मैपिंग कहते हैं, दोनों बातें कहते हैं, ठीक है। तो हमने कहा ए के एलिमेंट यहां लिखेंगे और बी के एलिमेंट हम यहां लिखेंगे, ए के एलिमेंट यहां लिखेंगे, बी के एलिमेंट यहां लिखेंगे। ए के सभी एलिमेंट डोमेन कहलाते हैं और बी के सभी एलिमेंट क्या कहलाते हैं, कोडोमेन कहलाते हैं, ठीक। अब हमने कहा ए के एलिमेंट है ए बी सी डी और इसके हैं P Q R S T. देखो ए मान लिया पी से जुड़ा हुआ है तो हम कहेंगे P is the image of A, ये कहता ना, इसको लिखा कैसे जाएगा, F A is equal to P, ठीक। अब जरा समझिएगा, ए की क्यू इमेज नहीं हो सकती, फंक्शन इसकी, इसकी इजाजत नहीं देता है। फंक्शन कहता है कि भाई देखिए हमने कहा पी इमेज है, तो अगर प्रैक्टिकली तो ऐसा नहीं होता है, लेकिन समझने के लिए हम कह रहे हैं कि आप मान लो यहाँ एक शीशा लगा हुआ है तभी तो इमेज बनेगी, और आप यहाँ खड़ी हो गई तो आपकी क्या दो इमेज दिखाई पड़ेंगी? बोले नहीं, ऐसे आंखें करके ऐसे देखेंगे तो दो दिखाई पड़ता है, दो दिखाई पड़ेंगी, यानी एक की दो इमेज नहीं होंगी। पहली बात समझ लीजिएगा, फंक्शन की पहली कंडीशन ये है। हाँ, दो की एक इमेज हो सकती है, हम्म, हाँ, दो लोग एक शीशे में देख सकते हैं, लेकिन एक लोग अपनी दो इमेज एक शीशे में नहीं देख सकते। दूसरी बात, इधर का एलिमेंट सब बिजी होना चाहिए, ठीक है, तो इसे कहते हैं मैपिंग। इधर का कोई एलिमेंट छूटे ना, कंडीशन एक है कि एक एलिमेंट की दो इमेज नहीं होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए, एक की दो इमेज, एक की दो इमेज, दो की एक इमेज हो जाए चलेगा, हम कहते हैं सबकी एक ही इमेज हो सकती है, लेकिन एक की दो इमेज नहीं हो सकती, ठीक है। अब Permutation कहता है, अच्छा कोडोमेन के वो एलिमेंट जो इसकी इमेज हैं इनको हम क्या कहते हैं, रेंज कहते हैं, ठीक है। अब देखो ध्यान से, Permutation कहता है कि एक एस सेट है, एक एस सेट है और एस सेट का एस सेट पे ही मैपिंग है, मतलब डोमेन के एलिमेंट भी एस और कोडोमेन के एलिमेंट भी एस, तो ये एक तो वन वन होनी चाहिए, कैसी होनी चाहिए, वन वन होनी चाहिए, मतलब एक की एक ही इमेज हो, ए की पी हो तो बी की पी ना हो, सबकी अलग अलग इमेज हो, ठीक है। ये वन वन होना चाहिए और वन वन को इंजेक्टिव भी कहते हैं, इंजेक्शन या इंजेक्टिव भी कहते हैं, ठीक। और दूसरी बात ऑन टू होनी चाहिए, ऑन टू में इधर का कोई एलिमेंट छूटना नहीं चाहिए, मतलब रेंज जो है, रेंज जो है वो इक्वल टू, यहां तो रेंज जो है वो कोडोमेन का सबसेट है, लेकिन यहां रेंज कोडोमेन के बराबर हो जाएगा। तो कहते हैं अगर S ये सेट S है, ये सेट भी S है, S का S से ही रिलेशन है, मतलब सभी एलिमेंट S के यहां भी लिखे हुए हैं, सभी एलिमेंट S के यहां लिखे हों। तो एक तो वन वन मैपिंग हो, मतलब एक एलिमेंट एक से जुड़े, ठीक है, और इधर कोई एलिमेंट छूटे ना, तो उसे ऑन टू कहते हैं। ऑन टू को सर्जेक्टिव कहते हैं, क्या कहते हैं? सर्जेक्टिव। और दोनों अगर होंगे इसको बाइजेक्टिव कहते हैं, बाइजेक्टिव। तो आपसे वन वन ऑन टू के बजाय कहीं लिखा हो सकता है इट इज बाइजेक्टिव, ठीक है। तो अगर S से S का कोई ऐसा मैपिंग है जो वन वन ऑन टू होगा, यानी कि बाइजेक्टिव होगा, यानी सर्जेक्टिव भी हो और इंजेक्टिव भी हो, तो इसी प्रकार के मैपिंग को Permutation कहते हैं, Permutation ऑफ द Group कहते हैं, ठीक है। <clears throat> बाइजेक्टिव वो तो मैं क्योंकि आप पढ़ चुके हैं ना इसलिए मैं शॉर्ट में बता रहा हूं, ठीक है। तो यानी कि अब वन वन ऑन टू का मतलब होता है मैपिंग कुछ इस प्रकार से होनी चाहिए। <clears throat> इसको लिखने का स्टाइल जरा हटके है, ठीक है, और इसमें जरा लंबा चौड़ा कंसेप्ट है, धीरे धीरे पढ़ा रहे हैं। देखो जैसे मैंने S एक एलिमेंट लिया, S एक सेट लिया वन टू थ्री फोर, तो आप फंक्शन क्या करना है, S to S, S to S करना है। तो यानी कि आपका जो डोमेन है वो भी S है और जो कोडोमेन है <clears throat> वो भी S है। डोमेन है वन टू थ्री फोर, कोडोमेन भी है वन टू थ्री फोर। अब देखो ध्यान से, अब वो वन किससे जुड़ेगा वो अलग की बात, कोई नियम तो बताया नहीं हमने। मतलब वन टू से जुड़ रहा है, टू थ्री से जुड़ रहा है, थ्री वन से जुड़ रहा है, वो रूल क्या है हमसे मतलब नहीं है। अब बताइए क्या डोमेन के किसी भी एक एलिमेंट, सॉरी दो एलिमेंट का एक इमेज है? एक एलिमेंट के दो इमेज तो हो ही नहीं सकते क्योंकि फंक्शन इसकी परमिशन नहीं देता, वो फंक्शन नहीं होगा। क्या यहां कोई दो एलिमेंट का एक इमेज है? नहीं है, यानी कि अलग अलग एलिमेंट के अलग अलग इमेज है। तो ये कैसी मैपिंग हो गई? वन वन हो गई, ठीक है। अच्छा, क्या इधर का कोई एलिमेंट छूटा? नहीं हुआ, तो बाइजेक्टिव ऑन टू हो गई। तो ये वन वन ऑन टू है, ये बाइजेक्टिव है। अगर ऐसी मैपिंग है तो इसको हम कहते हैं Permutations, Permutation ऑफ Group. समझ में बात नहीं आई? अब आपको Permutation नाम क्यों दिया गया, जरा उसको समझने की कोशिश करें। मतलब इसमें हर प्रकार का रिलेशन बनाएंगे, वन का फिर वन से करेंगे, फिर इधर करेंगे, फिर फिर घुमा देंगे, टू का टू से कर देंगे, टू का फोर या टू का फोर से कर देंगे, थ्री का थ्री से कर देंगे, फोर का वन से कर देंगे, बार बार घुमाते घुमाते रहेंगे और घुमा के देखेंगे कितनी बार इसको घुमा सकते हैं। तो मैं एक एग्जाम्पल लेता हूं जरा, और इसको लिखा कैसे जाता है जरा समझिएगा, इसको लिखेंगे कैसे। मैंने एक एग्जाम्पल लिया, क्योंकि एस नाम दिया है तो मैं भी एस ही नाम दे रहा हूं। तो मैंने एक सेट लिया एस, एस बराबर और एलिमेंट लिए हमने वन टू थ्री, ठीक है। अब इसमें कितने प्रकार के फंक्शन पॉसिबल हैं, तीन नंबर्स को एडजस्ट करना है, तीन नंबर को एडजस्ट करना है। कितने तरीके से एडजस्ट कर सकते हैं, ऑर्डर में, बिना ऑर्डर में, जैसे भी हो, कैसे एडजस्ट कर सकते हैं। फैक्टोरियल थ्री तरीके से हमको मालूम है कि तीन नंबर को आपको अरेंज करना हो तो फैक्टोरियल थ्री तरीके से कर सकते हैं, यानी three into two into one, छह तरीके से इसको हम अरेंज कर सकते हैं। अरेंज करना है, कभी वन टू लिखेंगे, थ्री लिखेंगे, कभी वन वन थ्री वन लिखेंगे, ए वन थ्री टू लिखेंगे, कभी थ्री टू वन लिखेंगे, ऐसे लिखेंगे, ठीक। तो हमने एक फंक्शन बनाया ऐसे एफ बराबर, देखो यहाँ लिखा कैसे जाता है, डोमेन को ऐसे लिख देते हैं वन टू थ्री, ये डोमेन लिखे जाते हैं। नीचे उनकी जो मैपिंग होंगी, उनकी जो इमेज होंगी, कोडोमेन। भाई आप ऐसे बना रहे हो ना, जैसे आपने यहाँ वन टू थ्री लिखा और ये भी वन टू थ्री लिखा, वन का वन से किया, टू का टू से किया, थ्री से थ्री किया, तो वन का जो भी है उसके नीचे लिख देंगे इसकी इमेज, ठीक है। हम बाद में इसको लिखेंगे, पहले छः लिख लेते हैं फिर बताते हैं, क्योंकि छः होंगे इसमें हमको मालूम है, ठीक है। इसके बाद में लिखते हैं एफ टू लिख दिया हमने, डोमेन तो ऐसे लिखेंगे वन टू थ्री, नीचे बाद में लिखते हैं। फिर एफ थ्री लिख दिया हमने वन टू थ्री, नीचे बाद में लिखेंगे। एफ फोर लिख दिया, छः लिखना पड़ेगा ना, छः तरीके हैं, इसीलिए Permutation. और समझाने के लिए नहीं, तो कहने को तो हम बता देंगे छः होते हैं, लेकिन कैसे वो तो होते हैं, रट लो, तो, तो समझाने के लिए करना पड़ेगा ना। अब एफ थ्री किया तो डोमेन ऐसे किया one two three, F four किया डोमेन ऐसे लिखा one two three, F six किया, एफ थ्री यहाँ हो गया, एफ फोर यहाँ हो गया, एफ फाइव यहाँ हो गया, एफ सिक्स किया तो वन टू थ्री ऐसे लिखा, जरा समझिएगा। अच्छा इसमें आप वन टू थ्री लिख सकते हैं, नहीं सकते भाई, वन का वन से इमेज है, टू की इमेज टू है, थ्री की इमेज थ्री है। अगर ये बताइए दो सेट आप ले लें, ऐसे यहाँ मैं बना रहा हूँ, ये दो सेट ले लें, ये वन टू थ्री ले लें, ये भी वन टू थ्री ले लें, वन का वन से, टू का टू से, थ्री का थ्री से, क्या ये one one on to image नहीं है? यानी ये Permutation हो सकता है, ठीक है। अच्छा वन को फिक्स रहने दो, इसको थ्री टू कर सकते हो, कोई दिक्कत, ये भी हो सकता है। वन का वन से, थ्री का टू का थ्री से और थ्री का टू से भी हो सकता है, ठीक है। अब टू को इधर कर दो, टू टू वन थ्री लिख सकते हो, हो सकता है, टू थ्री वन हो सकता है, थ्री वन टू हो सकता है और थ्री टू वन हो सकता है। तो इतने Permutations पॉसिबल हैं, इतने प्रकार की मैपिंग पॉसिबल है, ठीक है। याद करने के लिए मैं पहले वन को फिक्स किया, टू थ्री लिखा, फिर टू थ्री को पलट दिया हमने, वन को फिक्स कर दिया, अब टू को यहाँ फिक्स कर दिया, वन थ्री लिखा और थ्री वन लिख दिया, एक ये तरीका हो गया। फिर थ्री को फिक्स कर दिया, वन टू लिख दिया और टू वन लिख दिया, छः हो गए। तो अगर हम कहें टोटल Permutation कितने हैं, total permutation, number of permutations मतलब नंबर ऑफ मैपिंग्स, तो आप लिखेंगे फैक्टोरियल थ्री यानी छः। चूंकि यहाँ Permutation का फंडा लग रहा है इसीलिए इसको Permutation कहा गया। समझ में आई बात? यहाँ F one is equal to one है, F two is equal to two है, F three is equal to three है। यहाँ F one is equal to one है, F two is equal to three है, F three is equal to two है। मतलब ये आपका डोमेन है, ये आपका रेंज है। समझ में आई बात? तो इसी को हम Permutation कहते हैं। अब इसमें
क्या ऐसे निकालना पड़ेगा
हाँ हाँ निकालना पड़ेगा, Permutation पूछ सकते हैं,
करना पड़ेगा मतलब जैसे।
वो आपसे पूछेंगे वन टू थ्री के Permutation निकालिए, निकालो कितने Permutation होंगे, ये भी आपसे पूछेंगे। थ्योरम्स आएंगे, चिंता न करो, अभी मैथमेटिकल कम थ्योरम ज़्यादा आएंगे, ठीक है। इसको करिए पहले आप।